दोस्तों, आज हम बात करेंगे पंद्रह सात सौ आठ Amritsar Katihar Amrapali express के बारे में, जो कि पंजाब के अमृतसर से चलकर बिहार के कटिहार को जाती है। यदि दोस्तों अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि उत्तर भारत की ओर मुख्य ट्रेनों की जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहे। और यदि दोस्तों आप पंद्रह सात सौ सात के बारे में जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, जो कि कटिहार से चलकर अमृतसर को जाती है, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, उस लिंक पर जाकर आप उस ट्रेन के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले इसमें लगे हुए डिब्बों के बारे में बात कर लेते हैं। तो शयन यान श्रेणी यानी कि स्लीपर क्लास के कुल दस डिब्बे लगे होते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं एस वन से लेकर एस टेन तक है। तृतीय श्रेणी थर्ड एसी का एक डिब्बा होता है और सेकंड एसी का एक डिब्बा होता है। जनरल गेट दोस्तों कुल पाँच डिब्बे आगे और तीन डिब्बे पीछे लगे होते हैं, यानी कि टोटल आठ डिब्बे जनरल क्लास के होते हैं। पेंट्री कार की सुविधा जिसमें खाना बनाया जाता है वो सुविधा इस ट्रेन में नहीं होती है। दोस्तों, अब बात करते हैं इस ट्रेन के बारे में, थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये अमृतसर चलकर कटिहार जाने में कुल सैंतीस घंटे का टाइम लेती है, जिसमें यह बावन स्टेशनों पर रुकती है। और जो अमृतसर से कटिहार तक जाने में यह ट्रेन दूरी तय करती है वो 1804 किलोमीटर है। और यदि इसकी एवरेज स्पीड निकाली जाए तो एवरेज एवरेज स्पीड निकल कर आती है अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा। दोस्तों, ये अमृतसर से प्रतिदिन चलती है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि सभी दिनों को यहाँ दिया गया है, सोमवार से लेकर शनिवार तक, रविवार तक यहाँ दिन दिए गए हैं। ये ट्रेन अमृतसर से चलती है। यह अमृतसर से प्लेटफॉर्म नंबर तीन से सुबह सात बज के दस मिनट पर चलती है और कटिहार प्लेटफॉर्म नंबर एक पर रात को आठ बज के बीस मिनट पर पहुंचाती है। लेकिन दोस्तों, एक दिन छोड़कर अगले दिन आपको यह कटिहार पहुंचाती है। जैसे कि आप यदि रविवार को इस ट्रेन में बैठ रहे हैं तो यह ट्रेन मंगलवार को आपको, यानी कि ट्यूसडे को आपको कटिहार पहुंचाएगी। अब इस ट्रेन के बारे में आगे जानकारी प्राप्त करते हैं कि यह ट्रेन कौन-कौन से स्टेशनों से होकर जाती है और वहाँ कौन-कौन से प्लेटफॉर्म नंबर पर कितने समय के लिए रुकती है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं अमृतसर जंक्शन से यह ट्रेन स्टार्ट होती है। फर्स्ट स्टेशन इसका वही होता है प्लेटफॉर्म नंबर तीन से सुबह सात बज के दस मिनट पर। इसके पश्चात जंडियाला इसका अगला स्टेशन है, सुबह सात बज के चौबीस मिनट पर पहुंचती है, दो मिनट यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके पश्चात ब्यास इसका अगला स्टेशन है, सात बज के तैंतालीस मिनट पर दो मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके पश्चात करतारपुर सुबह आठ बज के छः मिनट पर आती है, दो मिनट के लिए यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके पश्चात जालंधर सिटी सुबह आठ बज के तीस मिनट पर आती है, पाँच न पाँच मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। अगला स्टेशन जालंधर कैंट है, जालंधर कैंट सुबह आठ बज के तैंतालीस मिनट पर आती है, दो मिनट के लिए यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके पश्चात इसका अगला स्टेशन फगवाड़ा है, फगवाड़ा सुबह आठ बज के अंठावन मिनट पर आती है, दो मिनट के लिए यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर।
अगला स्टेशन इसका गोराया होता है। गोराया सुबह नौ बज के ग्यारह मिनट पर पहुँचती है, एक मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। अगला स्टेशन फिलौर होता है। फिलौर सुबह नौ बज के तेईस मिनट पर पहुँचती है, दो मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। अगला स्टेशन लुधियाना जंक्शन नौ बज के पचास मिनट सुबह के पहुँचती है, दस मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। अगला स्टेशन खन्ना होता है। खन्ना सुबह दस बज के अड़तीस मिनट पर आती है, दो मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। अगला स्टेशन सरहिंद जंक्शन होता है, सुबह दस बज के छप्पन मिनट पर आती है, दो मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। अगला स्टेशन राजपुरा जंक्शन होता है, सुबह ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पर आती है, दो मिनट के लिए रुकती है दो नंबर प्लेटफॉर्म पर। अगला स्टेशन अम्बाला कैंट जंक्शन सुबह ग्यारह बज के पचपन मिनट पर आती है, पाँच मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर छः पर। अगला स्टेशन करनाल होता है, दोपहर के बारह बज के तिरपन मिनट पर आती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर और पाँच मिनट के लिए करनाल में रुकती है। इसके पश्चात जो इसका अगला स्टेशन होता है वो पानीपत जंक्शन होता है। पानीपत जंक्शन यह दोपहर के एक बज के बाईस मिनट पर पहुंचती है, प्लेटफॉर्म नंबर एक पर दो मिनट के लिए रुकती है। इसके पश्चात सोनीपत यह एक बज के चौवन मिनट पर पहुंचती है, प्लेटफॉर्म नंबर एक पर दो मिनट के लिए रुकती है। इसके पश्चात सब्जी मंडी, इसका जो अगला रेलवे स्टेशन सब्जी मंडी इसका अगला रेलवे स्टेशन होता है दोस्तों, जहां पर ये दोपहर के दो बज के चालीस मिनट पर पहुंचती है, दो मिनट के लिए यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके पश्चात दिल्ली यानी कि पुरानी दिल्ली है, दोपहर के तीन बज के पाँच मिनट पर पहुंचती है, ग्यारह नंबर प्लेटफॉर्म पर पंद्रह मिनट के लिए यहाँ रुकती है। इसके पश्चात खुर्जा जंक्शन इसका रेलवे अगला रेलवे स्टॉप स्टॉपेज होता है, जहां पर ये शाम को चार बज के अड़तालीस मिनट पर आती है, प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर दो मिनट के लिए रुकती है। इसके पश्चात अलीगढ़ जंक्शन शाम को पाँच बज के पच्चीस मिनट पर पहुंचती है, प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर दो मिनट के लिए रुकती है। इसके पश्चात हाथरस जंक्शन शाम को छः बज के इक्कीस मिनट पर पहुंचती है, दो मिनट के लिए यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके पश्चात टुंडला जंक्शन शाम को सात बज के आठ मिनट पर आती है, पाँच मिनट के लिए यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर। इसके पश्चात फिरोजाबाद शाम को सात बज के सत्ताईस मिनट पर पहुंचती है, पाँच मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके पश्चात इसका अगला स्टेशन इटावा होता है, रात को आठ बज के बयालीस मिनट पर पहुंचती है, पाँच मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर। इसके पश्चात कानपुर सेंट्रल रात को दस बज के पचास मिनट पर आती है, दस मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर आठ पर। इसके पश्चात उन्नाव जंक्शन रात को ग्यारह बज के बाईस मिनट पर पहुंचती है, प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर दो मिनट के लिए रुकती है। ऐशबाग अगला रेलवे स्टेशन है, जहां पर यह रात को बारह बज के बाईस मिनट पर आती है, दस मिनट के लिए यहाँ रुकती है। इसके पश्चात बादशाह नगर रात को बारह बज के उनचास मिनट पर आती है, तीन मिनट के लिए यहाँ रुकती है। इसके पश्चात बाराबंकी रात को एक बज के पैंतीस मिनट पर आती है, दो मिनट के लिए यहाँ रुकती है। इसके पश्चात गोंडा जंक्शन दो बज के पचपन मिनट रात को पहुँचती है, पाँच मिनट के लिए यहाँ पर रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर।
इसके पश्चात यह मनकापुर जंक्शन रात को तीन बज के चौबीस मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर एक पर दो मिनट के लिए आती है। इसके पश्चात बस्ती पहुँचती है सुबह चार बज के सत्रह मिनट पर, तीन नंबर प्लेटफॉर्म पर तीन मिनट के लिए रुकती है। इसके पश्चात खलीलाबाद सुबह चार बज के तैंतालीस मिनट पर दो मिनट के लिए रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके पश्चात गोरखपुर इसका अगला रेलवे स्टेशन है, जहाँ पर यह सुबह पाँच बज के पैंतालीस मिनट पर आती है, पंद्रह मिनट के लिए यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर सात पर। इसके पश्चात इसका जो अगला स्टॉपिंग स्टेशन होता है वो देवरिया सदर होता है, छः बज के अड़तालीस मिनट पर यहाँ आती है, प्लेटफॉर्म नंबर दो पर आती है और दो मिनट के लिए यहाँ रुकती है। इसके पश्चात सिवान जंक्शन पहुँचती है सात बज के पचास मिनट पर सुबह, पाँच मिनट के लिए यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर एक पर। इसके पश्चात छपरा सुबह नौ बज के पैंतीस मिनट पर पहुँचती है, पंद्रह मिनट के लिए यहाँ रुकती है। प्लेटफॉर्म नंबर चार या पाँच दिया गया है दोस्तों, जो भी प्लेटफॉर्म खाली रहता है उसी पर इस ट्रेन को सुबह सुबह छपरा जंक्शन में लाया जाता है। इसके पश्चात जो इसका अगला रेलवे स्टेशन दिघवारा होता है, दिघवारा सुबह दस बज के तेईस मिनट पर आती है, दो मिनट के लिए यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके पश्चात सोनपुर जंक्शन पहुँचती है सुबह दस बज के पचास मिनट पर, प्लेटफॉर्म नंबर एक या दो पर पाँच मिनट के लिए रुकती है। हाजीपुर जंक्शन ग्यारह बज के पाँच मिनट पर पहुँचती है, प्लेटफॉर्म नंबर चार या पाँच पर पाँच मिनट के लिए रुकती है। मुजफ्फरपुर सुबह यानी कि दोपहर के साढ़े बारह बजे पहुँचती है, तीन नंबर प्लेटफॉर्म पर पाँच मिनट के लिए रुकती है। इसके बाद ढोली पहुँचती है बारह बज के छप्पन मिनट पर, दो मिनट के लिए यहाँ रुकती है। दोपहर के एक बज के बारह मिनट पर खुदीराम बोस पूसा पहुँचती है, दो मिनट के लिए यहाँ रुकती है। दोपहर के एक बज के पैंतीस मिनट पर समस्तीपुर जंक्शन पहुँचती है, प्लेटफॉर्म नंबर चार पर पाँच मिनट के लिए यहाँ रुकती है। इसके पश्चात बरौनी पहुँचती है दोपहर के तीन बज के पंद्रह मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर पाँच पर और दस मिनट के लिए यहाँ रुकती है। इसके पश्चात बेगूसराय पहुँचती है तीन बज के तैंतालीस मिनट दोपहर के पाँच मिनट के लिए यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। बेगूसराय के बाद इसका जो अगला स्टॉपिंग स्टेशन होता है दोस्तों वो होता है खगड़िया। खगड़िया जंक्शन यह शाम को चार बज के पच्चीस मिनट पर पहुंचती है, पाँच मिनट रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसके पश्चात मानसी जंक्शन शाम को चार बज के बयालीस मिनट पर पहुंचती है, प्लेटफॉर्म नंबर दो पर दो मिनट के लिए रुकती है। फिर थाना बीह बीहपुर शाम को पाँच बज के सत्रह मिनट पर पहुंचती है, दो नंबर प्लेटफार्म पर दो मिनट के लिए रुकती है। इसके पश्चात नवगछिया शाम को पाँच बज के पैंतीस मिनट पर पहुंचती है, प्लेटफॉर्म नंबर एक पर दो मिनट के लिए रुकती है। इसके पश्चात कुर्सेला शाम को पाँच बज के छप्पन मिनट पर पहुंचती है, प्लेटफॉर्म नंबर दो पर दो मिनट के लिए यहाँ भी रुकती है। इसके पश्चात काढ़ागोला रोड इसका अगला स्टॉपिंग स्टेशन होता है, शाम को छः बज के अट्ठाईस मिनट पर पहुंचती है, दो मिनट के लिए यहाँ रुकती है प्लेटफॉर्म नंबर दो पर। इसका जो लास्ट स्टॉपिंग स्टेशन है जहाँ के लिए अमृतसर से चलती है वो कटिहार होता है। कटिहार का इसका जो उचित यानी कि राइट टाइम है वो शाम को आठ बज के दस मिनट का है। कटिहार में आठ बज के दस मिनट पर प्लेटफॉर्म नंबर एक पर पहुँचती है। दोस्तों यह थी जानकारी अमृतसर चल अमृतसर से चलकर कटिहार आने वाली Amrapali express के बारे में।
ये प्लेटफॉर्म लगभग निश्चित रहते हैं। कभी कभी यदि प्लेटफॉर्म नंबर पर, उस प्लेटफॉर्म नंबर पर दूसरी ट्रेन खड़ी रहती है तो प्लेटफॉर्म नंबर चेंज करने पड़ते हैं, अन्यथा यह प्लेटफॉर्म नंबर चेंज नहीं होते हैं। और इंडियन रेलवे की समय सारिणी अभी तो यही है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि और अधिक से अधिक जानकारी आपको रोज़ रोज़ मिलती रहे। धन्यवाद।